नमस्कार मेरे प्यारे भक्तों, आप देख रहे हैं Gharelu Tantra Vidya और बिना कोई मंत्र बोले वशीकरण का एक हम आपको टोटका बताएंगे। इस टोटके में आपको कोई भी मंत्र नहीं करना पड़ेगा। आप अपने घर बैठे एक बहुत ही प्रचंड वशीकरण के कार्य को कर सकते हैं, वो भी मिनटों सेकंडों में। खोए हुए रूठे हुए प्रेमी को वश में करने के लिए आप इस छोटे से टोटके को अगर करेंगे तो आपका जो प्रेमी है वो तुरंत आपके लिए तड़पने लगेगा। ऐसा मैंने बहुत सारे वीडियो में बोला है और इस वीडियो में भी मैं ऐसा ही बोल रहा हूँ। और लोगों के काम पहले भी हुए थे, अब भी होंगे और होते रहेंगे, क्योंकि दोस्तों असली और ओरिजिनल तरीका मेरे चैनल से आपको दिखाया जा रहा है। दोस्तों अगर आप इस वशीकरण के कार्य को करना चाहें तो आप हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपको मैं जो चीज़ें बोलूँगा वैसी चीज़ें आप बाहर से ख़रीद के ले आइएगा और आप अपने प्रेमी को अपने वश में बड़े ही आसानी से कर लेंगे। आपको यहाँ पर मैं सबसे पहले बताऊँगा मदार का पत्ता। मदार का जो पत्ता होता है ये आग का पत्ता भी बोलते हैं और इसको आप मार्केट से कहीं से भी, क्योंकि हर जगह बिकता भी नहीं है और हर जगह मिलता भी नहीं है, कहीं कहीं पे ये पूजा पाठ करने के लिए बेचा भी जाता है। तो आपको अगर ये मार्केट में मिल जाए तो आप ले आइएगा, नहीं तो रोड के किनारे, खेतों के किनारे एक सुनसान जगह पे आपको इसका पौधा आसानी से मिल जाएगा। आप वहाँ से इसके तीन पत्ते ले आइए और तीन पत्ते लाने के बाद में आपको दो चीज़ें और लानी है, वो भी मैं बता रहा हूँ दोस्तों। आपको एक सबसे पहले इसमें नींबू लेना है और दूसरा लेना है सुई। ये तीन चीज़ें, मदार का पत्ता, नींबू और सुई, इन तीन चीज़ों के ऊपर आप बिल्कुल बिना कोई मंत्र बोले हुए वशीकरण कर सकते हैं। बहुत आसान है ये करना और इसे जैसे ही आप करेंगे आपको तुरंत इसमें आपको रिजल्ट दिखाई देगा। खोया हुआ व्यक्ति दूर चला गया है, मिल नहीं रहा है, पता नहीं लग रहा है कि वो कहाँ होगा, क्या कर रहा होगा ये भी नहीं पता है, वो क्या कर रहा होगा, क्या खा रहा होगा, क्या पी रहा होगा, है या नहीं है, पता भी लग जाएगा इसी टोटके से। कोई भी खो गया हो, कोई भी ना मिल रहा हो या उसका प्यार आपको ना मिल रहा हो, तो आप यही वशीकरण के कार्य को करेंगे और इसमें आपको सफलता उसी समय मिल जाएगी। दोस्तों Gharelu Tantra Vidya के ऊपर अब तक के जो वीडियो गए हैं वो आप सभी के सामने हैं, आप देख सकते हैं, कमेंट चेक कर सकते हैं, लोगों के हंड्रेड परसेंट काम हुए हैं। दोस्तों अगर खोया हुआ इंसान होगा तो उसे उसका उसके बारे में पता लगाने के लिए आप क्या करेंगे और किसी को वश में करने के लिए आप यही एक टोटके से कैसे करेंगे, इसके दो दो तरीके हैं, अलग-अलग हैं।
अगर आप किसी खोए हुए इंसान का पता लगा रहे हैं कि वो इंसान जीवित है या नहीं, है या नहीं, क्या मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, अगर आप ये जानना चाहें तो आपको ये टोटका शनिवार के दिन करना है। आपको एक छोटा सा मंत्र है, उस छोटे से मंत्र को इस आक के पत्ते के ऊपर यानी मदार के पत्ते के ऊपर लिख देना है और लिखने के बाद में आपको नींबू इसके ऊपर काट के बीच से दो कर देना है और सुई नींबू के अंदर चुभो देना है। छोटा सा एक मंत्र लिखना है। वो मंत्र कोई भी अनपढ़ इंसान भी लिख लेगा। जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा आप वैसे वैसे लिख लीजिएगा। इसको लिखना कोई बड़ी बात नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि वशीकरण के लिए जो मंत्र उच्चारण करने की जो विधि होती है वो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा मंत्र होते हैं। साल साल भर छः छः महीने लोग पढ़ते ही रहते हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ लिखना है, बोलना नहीं है। बिना कोई मंत्र को बोले हुए आप इस वशीकरण को करोगे। सिर्फ यहाँ पर लिखना है आपको दोस्तों, और आपको कोई रुके हुए पानी में जाना है। रुका हुआ पानी, जैसे रुका हुआ पानी कुएं का होता है, रुका हुआ पानी ताल तालाब का होता है, कोई गड्ढे का भी पानी माना जा सकता है, या आपके घर में कोई टप हो या बाल्टी हो, उसमें पानी को भर लीजिए, उसमें आप अपनी आंखों के सामने इस वशीकरण के टोटके को करेंगे। यदि ये पूरा नींबू और पा और ये आग का पत्ता और सुई पानी के अंदर डूब गया है तो अलग मामले होते हैं, और अगर ऊपर ही ऊपर तैर रहा है तो अलग मामले होते हैं। दूसरा अब हम आपको बता रहे हैं वशीकरण करने के लिए, और ये भी एकदम असली और ओरिजिनल तरीका बताएंगे आपको हम। यही तीनों सामग्री से आप वशीकरण भी कर सकते हैं। बस आपको शमशान के चौखट तक के जाना होगा, उसकी बाउंड्री तक के जाना होगा, जहाँ चिता जलती।
बस यही छोटी सी चीज़ को वहाँ पर भी लिख दें, यही मंत्र को वहाँ पर भी लिख दें और लिखने के बाद में ये पूरी सामग्री रख के अपने घर वापस चले आइए। अब आपको घर आकर के नहाना है और नहाने के बाद में जन्म जन्म के लिए आपको हंसते रहना है दोस्तों, क्योंकि वशीकरण करना बहुत आसान भी है और मुश्किल भी है। ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, मैं गारंटी के साथ नहीं बोल रहा हूँ कि अगर कोई कर लेता है या इस मंत्र को सिद्ध कर लेता है या करवा लेगा तो उसको हमेशा हमेशा के लिए उसका प्यार मिल जाएगा। दोस्तों, हम ये चाहते हैं कि आप इस वशीकरण के कार्य को ज़रूर करिएगा, अगर आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो। चलिए दोस्तों, अगर आपको ये मंत्र प्राप्त करना है तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप मुझसे संपर्क करिए, व्हाट्सअप मैसेज करिए और इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल Gharelu Tantra Vidya को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए।